Hello friends, welcome back to my channel crazyshades. आपने गुलदावरी कटिंग्स के बारे में मेरे दो वीडियोस लास्ट कुछ ही दिनों में देखे हैं। अभी सारे कटिंग्स में जड़ आ गए हैं और मैं अब कर रही हूँ पिंचिंग। जो कटिंग्स मैंने पहले लगाए थे उनमें मैं सेकेंड टाइम पिंचिंग कर रही हूँ और जो बाद में लगाए हुए कटिंग्स हैं उनका ये फर्स्ट पिंचिंग है। पिंचिंग बहुत सिंपल सा काम है, जिस समय आपको दिखता है कि कटिंग्स में नए नए पत्ते आ गए हैं और सारे पत्ते बिल्कुल फ्रेश दिख रहे हैं, इसका मतलब इनमें जड़ आ चुके हैं। उस समय आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है ताकि कटिंग्स का हाइट कम से कम 3 इंच हो जाए और उसके बाद आपको पहली बार पिंचिंग करनी है। मतलब ऊपर से थोड़ा सा हिस्सा अपने नाखून से काट दीजिए। कोशिश कीजिए उसी जगह पे काटना है जहाँ से नीचे दोनों तरफ से 2 पत्ते निकले हैं। पिंचिंग करना है तो बहुत ही इजी, पर पौधे के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। पिंचिंग करने से पौधों में ब्रांचेस ज़्यादा आएंगे और पौधों का हाइट कम रहेगा, पौधे बुशी होंगे। मैं वीडियो स्लो कर रही हूँ ताकि पता चले कि एग्जैक्टली कौन सा हिस्सा कट करना है। जो लोग हर साल गुलदावरी के पौधे तैयार करते हैं उन लोगों को ये पता ही है, पर मेरी ये वीडियो स्पेशली उन दोस्तों के लिए है जो लोग पहली बार गुलदावरी के पौधे तैयार कर रहे हैं। गुलदावरी पौधों को अपने पसंदीदा जगह पे शिफ्ट करने से पहले मैं कम से कम 2 बार पिंचिंग करती हूँ और बाद में जब पौधे थोड़े और बड़े हो जाए, जैसे लगभग 10-12 इंच, तब मैं तीसरी बार पिंचिंग करती हूँ। पर हाँ, अगर देरी से लगाए हुए कटिंग्स हैं तो जाहिर सी बात है आपको इतना टाइम नहीं मिलता है। जब पौधों को देख के आपको लगता है कि कली बस आने ही वाले हैं, उस समय पिंचिंग और ना ही करे तो बेहतर है। इसलिए गुलदावरी के पौधे बनाने के लिए कटिंग्स जल्दी लगा लेनी चाहिए। कम से कम 3 बार पिंचिंग करने का मौका मिले तो पौधे हाइट में बड़े नहीं होते हैं और बहुत बुशी बनते हैं, और जितने ब्रांचेस ज़्यादा उतनी ही फूल ज़्यादा। अगर आप बिल्कुल पिंचिंग नहीं करते हैं तो फूल तो आएंगे पर बहुत ही कम, पौधा भी देखने में सुंदर नहीं होगा। पौधे की तना पतली और लंबी होगी और ज़्यादा ब्रांचेस ना होने के कारण फूल भी कम होंगे।
और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात मुझे यहाँ बोलना है। लास्ट वीडियो में एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि पौधे हमेशा सैंड में ही तैयार करने चाहिए। आप लोगों ने कई बार नर्सरी में भी सैंड में पौधे देखे होंगे, पर मैं अपनी लंबी एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, garden सॉइल पौधे बनाने के लिए परफेक्ट होते हैं। नर्सरी में भी ज़्यादातर पौधे garden सॉइल में ही तैयार किए जाते हैं। वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।